हेलो साथियों, स्वागत करते हैं आपके अपने परिवार एस ऑफिशियल में, ठीक है। तो चलिए आज हम बात करेंगे 30 अक्टूबर के करंट अफेयर्स की, ठीक है, जो कि संभावित क्वेश्चनों को यहाँ पे इंक्लूड किया गया है, ठीक है। जो कोई पेपर में आ सकते हैं उन्हीं क्वेश्चनों को यहाँ पे रखा गया है साथियों, ठीक है। तो चलते हैं हम क्लास की ओर, ठीक है। तो सभी को राधे राधे, गुड मॉर्निंग, सत श्री अकाल, ठीक है। और बता दें साथियों, यहाँ पे जितने भी क्वेश्चन कराए जाते हैं एकदम डिट्टू पेपर में आने वाले हैं, ठीक है। और बता दें यहाँ पे संभावित क्वेश्चन कराए जाते हैं, ठीक है। आप लोग थंबनेल में देख रहे होंगे संभावित क्वेश्चन कराए जाते हैं एस ऑफिशियल पे, ठीक है। तो चलिए साथियों क्वेश्चन की ओर चलते हैं। सभी को राधे राधे, गुड मॉर्निंग, सत श्री अकाल, ठीक है, नमस्ते, ठीक है। तो चलते हैं, सबसे पहला क्वेश्चन लगाते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है स्क्रीन पे। चलिए सबसे पहला क्वेश्चन है साथियों स्क्रीन पे, राज्य, किस राज्य ने साथियों, किस राज्य ने न्यायिक कार्यवाही को संचालित करने वाला पहला राज्य बन गया है? पहला राज्य कौन सा बन गया है? गुजरात राज्य बन गया है, जो कि राज्य लाइव न्यायिक कार्य कार्यवाही को संचालित करने वाला पहला राज्य बन गया है, जो कि गुजरात है। गुजरात राज्य ने जितने भी न्यायिक मामलों में समझौते किए हैं वो राज्य यानी लाइव माध्यम किया है, जैसे कि आप लोग यूट्यूब पर देखते हैं, ठीक है। आईसीटी, आईसीटी गुजरात के उच्च न्यायालय पर लाइव न्यायिक कार्यवाही को संचालित करने वाला पहला राज्य बन गया है। उच्च न्यायालय ने प्रेस और सार्वजनिक की अनुपस्थिति में एक न्यायाधीश के निजी कक्ष में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से खुली अदालती, मतलब कि जब आप लोग जाते थे वहाँ न्यायालय में तो आपके सामने जज होता था, अब आप अपने मोबाइल से वीडियो कॉल जैसे करते हैं वैसे ही आप अनुमति ले सकते हैं, किससे, जज से, ठीक है। इसके द्वारा यह सुनिश्चित भी किया गया कि कार्रवाई निष्पक्ष रूप से स्वचालित यानी संचालित हो जाएगी और पारदर्शिता की दिशा में एक अहम कदम मुद्दा भी उठाया जाएगा, ठीक है। चलिए बात करते हैं साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों स्क्रीन पे, पहला, पहला एससीओ स्टार्टअप फोरम कहाँ का स्टार्टअप फोरम इनक्यूबेटर है, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा साथियों शंघाई सहयोग संगठन। शंघाई सहयोग संगठन का जो स्टार्टअप इनक्यूबेटर है, पहला एससीओ स्टार्टअप फोरम संघ सहयोग संगठन का स्टार्टअप एनक्यूबेटर बन गया है और इसे वाणिज्य और उद्योग मंत्री श्री पीयूष गोयल द्वारा लॉन्च किया गया है। ठीक है, यहाँ से क्वेश्चन बनता है इसे किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो उद्योग मंत्री यानी वाणिज्य और उद्योग मंत्री श्री पीयूष गोयल द्वारा इसे लॉन्च किया गया है। ठीक है, फोरम एससीओ के सदस्य राज्यों की संख्या की बात करें तो मंच के तहत इनक्यूबेटरों को स्थापित करने के लिए एक पूंजी की आवश्यकता होती है और सर्वोत्तम अभ्यास की भी आवश्यकता होती है। मुद्रीकरण और जुटाव को भी साझा करने के लिए किया जाता है। बता दें साथियों, जो सदा राज्यों के सदस्यों की स्टार्टअप परिस्थिति में तंत्र को और मजबूती को बरकरार रखेगा। वर्तमान में एस सी ओ के आठ सदस्य ने भाग लिया है। चीन, भारत, रूस, पाकिस्तान, काजिकिस्तान, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान और उज्बेकिस्तान ने हिस्सा लिया है। ठीक है, चलिए बात करते हैं साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों स्क्रीन पे, भारत ऊर्जा, भारत ऊर्जा के खाली स्थान है संस्करण का विषय बदलती दुनिया में भारत का ऊर्जा भविष्य था। बदलती दुनिया में भारत का ऊर्जा भविष्य था। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा साथियों चारवें स्थान पर। ठीक है, भारत ऊर्जा मंच के चारवें संस्करण का विषय क्या था? बदलती दुनिया में भारत का ऊर्जा भविष्य। ठीक है, चलिए बात करते हैं थोड़ा डिटेल में। तो भारत ऊर्जा मंच के चारवें संस्करण का विषय बदलती दुनिया में भारत का ऊर्जा विषय था। ठीक है, भविष्य था। इसका आयोजन सेरा एक इसका जो आयोजन किया आयोजन किया गया था सेराविक द्वारा किया जाता है, जो कि ऊर्जा के वैश्विक और क्षेत्रीय भविष्य के बारे में समग्र दृष्टिकोण प्रदान करता है और इसे पेट्रोलियम इसे पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय द्वारा समर्पित किया गया है। ठीक है, और इस कार्यक्रम में के विषय क्या है साथियों? इस कार्यक्रम का जो विषय है भारत के ऊर्जा मिश्रण में प्राकृतिक गैस क्या रास्ता होगा, भारत की भविष्य की ऊर्जा मांग पर महामारी का प्रभाव क्या होगा। ठीक है, ये दो आपके पास विषय हैं। ठीक है, चलिए बात करते हैं साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन की।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, विश्व ऑडियो विश्व ऑडियो विजुअल विरासत दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा साथियों 27 अक्टूबर को विश्व ऑडियो विजुअल विरासत दिवस मनाया जाता है। ठीक है, संयुक्त राष्ट्र शैक्षणिक वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन की बात करें तो पहल का उद्देश्य ऑडियो विजुअल विरासत की सुरक्षा करना होता है। ठीक है, यदि यह दिवस 21 में 21वें महासम्मेलन द्वारा 1980 में मूविंग इमेज की सुरक्षा और संरक्षण के लिए अपनान को सिफारिश की शुरुआत के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। ठीक है, चलिए बात करते हैं साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, भारत के भारत के सबसे लंबे भारत के सबसे लंबे तक सबसे लंबे तक सेवारत बैंक सीईओ के रूप में किसे सेवानिवृत्त हुए हैं, किसे सेवानिवृत्त किया गया है? तो आदित्य पुरी को भारत के सबसे लंबे समय तक सेवारत बैंक के सीईओ रहने के बाद इन्हें सेवारत कर दिया गया है। आदित्य पुरी की बात करें तो इनकी वर्ष 70 वर्ष की आयु है और प्राप्त करने वाले आरबीआई के नियमन नियमन यानी नियमित रूप से 26 वर्षों के बाद भारत के सबसे लंबे समय तक सेवा देने वाले बैंक के सीईओ के रूप में 27 अक्टूबर 2020 को एचडीएफसी बैंक से सेवानिवृत्त होंगे। ठीक है, सेवानिवृत्त हुए हैं। ठीक है, वह सीईओ को पद शशिधर यानी अब कौन होंगे, शशिधर जगदीशन को सौंपेंगे, जो भारत के सबसे बड़े निजी क्षेत्र के बैंक के प्रबंधक निदेशक यानी एमडी भी होंगे। ठीक है, और एचडीएफ का पूर्ण रूप का आवास विकास वित्त निगम और इसे उन्नीस सौ चौरानबे में हसमुख भाई पारेख ने शुरू किया था। ठीक है, चलिए बात करते हैं साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, एनफेंट्री एनफेंट्री दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? एनफेंट्री जो है दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो 27 अक्टूबर को साथियों एनफेंट्री दिवस मनाया जाता है। भारतीय सेना की एनफेंट्री रेजिमेंट के योगदान की स्मृति में 27 अक्टूबर को एनफेंट्री दिवस मनाया जाता है, जो कि भारतीय सेना का सबसे बड़ा युद्धक दल होता है। ठीक है, और इस युद्ध का इन्फेंट्री के लिए एक अनूठा महत्व भी होता है, क्योंकि उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ सैंतालीस में इसे इसी दिन भारतीय सेना के पैदल सैनिक श्रीनगर हवाई अड्डे पर उतरने वाले पहले सैनिक बने थे। और बता दें, यह एक ऐसा कदम था जो कि श्रीनगर के बाहरी इलाकों में आक्रमणकारी को वापस खदेल दिया गया और जम्मू कश्मीर एवं राज्य को पाकिस्तान समर्थित कामया कामयालियों को हमले से बचा लिया गया है। ठीक है, चलिए बात करते हैं साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों स्क्रीन पे, किस राज्य में सब्जियों के लिए न्यूनतम मूल्य तय करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा साथियों, केरल राज्य। सब्जियों के मामले में न्यूनतम मूल्य तय करने वाला भारत का पहला राज्य केरल राज्य बन गया है। ठीक है, केरल राज्य सब्जियों के लिए न्यूनतम मूल्य तय करने वाला पहला देश बन गया है। भारत के अनुसार की बात करें तो सब्जियों का यह न्यूनतम या आधार मूल्य उनकी उत्पादन लागत से 20% कम यानी अधिक होगा। ठीक है साथियों, चलिए बात करते हैं थोड़ा और पहले के तहत संस्कार किसानों से सब्जियों फर्श कीमत पर सब्जी खरीदेंगे, भले ही बाजार मूल्य पर फर्श की कीमत से कम हो। यह योजना सोलह प्रकार की सब्जियों के लिए घोषित की गई है, एक नवंबर से प्रभावी होगी। यह जो योजना होगी साथियों एक नवंबर से शुरू की जाएगी। कहाँ पे? केरल राज्य में, जिसे केरल का गठन दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। चलिए साथियों बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों स्क्रीन पे, किस देश ने, किस देश ने डाक लदान, डाक लदान संबंधित डेटा के इलेक्ट्रॉनिक विनिमय हेतु भारतीय डाक के साथ एक समझौता पर हस्ताक्षर किया है? कितने समझौता पर? एक समझौता पर हस्ताक्षर किया है। तो कौन सा है? अमेरिका ने। अमेरिका जो देश है साथियों वो डाक लदान संबंधित डेटा के एक इलेक्ट्रॉनिक विनिमय पर भारतीय डाक के साथ समझौता किया है। ठीक है, समझौते के तहत 27 अक्टूबर 2020 को ये समझौता हुआ है। समझौते के तहत संबंधित अधिकारियों की स्थान पर पहुंचने से पहले अंतरराष्ट्रीय डाक वस्तुओं को इलेक्ट्रॉनिक डेटा प्राप्त होंगे और भेजे जाएंगे, जो कि देरी से बचने और डाक सेवाओं के प्रदर्शन में सुधार करने में अग्रिम भूमिका निभाएंगे। ठीक है, तो चलिए साथियों आज की क्लास यहीं तक है। तब तक के लिए tata bye bye, take care. ठीक है, मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए और आराम से पढ़िए, प्यार से पढ़िए, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, चलिए तब तक के लिए tata bye bye, take care. जय हिंद, जय भारत, जय वंदे मातरम।